जै मातादी, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ श्री वेभव लक्षमी ब्रत का था और ये कथा इस परकार है। कमला वेहद शुशील और संतोसी प्रवर्ती की स्तरी थी। वेभगवान विश्नु की सची भक्ती अपने पती सोहनलाल के साथ गाउं में रहते उसने और उसके परिवार ने सधा दुख ही झेले थे। तब पती पत्नी ने आपस में सलहा की और अपने बच्चों को लेकर एक बड़े शहर में आ गए। शहर में आकर सोहनलाल ने एक धावा खोल दिया जिससे अच्छी आमदनी होने लगी। यह सब श्री नाराने जी की ही किरपा का फल था जो कमला के आराद्य थे। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था मगर कमला को एक ही दुख था कि जियों जियों उस समझाती मगर सोहनलाल पर उसके समझाने का कोई असर नहीं होता था। वह कहता तुम पागल हो कमला अरे इतने बड़े शहर में आकर भी हावने कोठी कार नहीं बनाई तो धिक कार है हमें गाउं छोड़ने पर। जब इश्वर की किरपा होगी तो वह इसी काम में इतनी बर सोज कर रह जाती है। कमला पैसव का जिक्र करती हैं तो वह काम मंदा होने का बहाना बनादेता है। दावे का सारा समान एक दुटान से उधार आता था। जब दुटान दार पो उसके जूए किलत और शराब पिने पता चला... दावे के कारीगर भी पैसा ना मिलने के कारण काम छोड़कर चले ग आशूं बच्चे और कमला भूग से बिलगते रहते थे। उस दिन तो कमला आश पुडोस से मांगर बच्चों का पेट किसी परकार भरती रही। मगर आज तो पुडोसी ने भी नजरे फेर ली। आकिर कोई कप किसी पर दया कर सकता है रात होने पर बच्चे भूख से बिलख बिलख कर सो गए नशे में दुथ सोहनलाल भी आकर सो गया और बैचारी कमला घर में बने मंदिर के सामने बैटी रात भर आसु भाती रही उसका फिर्दय बार बार कह रहा था कि हे नाराण जी यह मुझे किस प करिबार पर आई संकट को टालो आज मेरे बच्चे भूख से बिलखते हुए ही सो गए मेरा पती पत्वरस्ट हो चुका है हे लक्षमी पती रक्षा करो मेरे पती को सद्भुद्धी दो इसी प्रकार बिंती करते हुए कब सो गए उसे स्वैम ही पता नहीं चला सुबह जब गुटनों पर टिकाली और सोचने लगी कि क्या करूं बचे उटकर नाश्ता मांगेंगी तो क्या जवाब दूंगी तभी दरवाजे पर दस्ता हुई सैम हुए इसी भे दरवाजे तक पहुची और दरवाजा खोला तो देखा कि एक साधू को अपने सामने खड़ा पाया क क्यों मुझे भागी का उपभास कर रहे हैं मैं सच कह रहा हूँ बेटी अपने घर की दिवार पर टंगी नहरण जी की तस्विर के पीछे देख मा तिरा पुराना बटवा पड़ा है जिसमें कुछ धन है और सुन यदि बच्चों को पिता से कुछ लेना हो तो उसे मा को मन लेती है यहले साधू ने अपने जhouले में से एक पुस्तक निकाल कर कहागी है मा बैभव लक्ष्मी की रहत कakah कि पुस्तक है तू मा लक्ष्मी की सरण में चली जा मा तुझे अवश्य ही किरपा करेगी और तीरा धन दाने से घर भर जाएगा मा बैवाव लक्षमी की पुस्तक हाथ में आते ही कमला के शरीर में जैसे नहीं शक्ति भराई वे बोली बाबा क्या सच मुछ मा बैवाव लक्षमी मेरी दरिता दूर कर देगी बेटी जहां बैवेव लक्षमी की किरपा होती है वहां दुख दरिता निवाश नहीं करती तू पुस्तक में लिखी विधी के अनुसार मा का वृत कर तेरा उधार होगा नारायन नारायन कमला तो अपनी सारी सुद भूत भूलकर पुस्तर के प्रिष्ट फलटने लगी अचानक उसके मन में आया कि यदि घर में धन है तो बाबा को खाली हाथ नहीं भीजना चाहिए मैं अभी उन्हें कुछ दे देती हूँ ऐसा सोचकर जैसे इसने नचने उठाई तो अवाक रह गई अभी चन भर पहले ही तो सादू वावा उसके सामने खड़े थे मगर अब तो वहाँ दूर दूर तक उनका पता नहीं था मगर नारायन नारान के शब्द अभी उनके कानों में गूंज रहे थे कमला हत्प्रद सी रहे गई तो क्या नाराण जी मेरे नारान का संदेश लेकर आये थे जरूर यही बात है सोचती हुई कमला तेजी से बलटकर भीतर आई और दिवार पर टंगी नारान जी की तस्वीर के बीछे देखा तो सचमच वहाँ एक पुराना पर्स पड़ा था कमला ने उसे खोल कर देखा उसमें सौ सो के पाँच नोट निकले खुसी के मारे उसके चेहरा दमकने लगा एक नया उत्सा और फुर्ती आ गई उसके शरीर में जल्दी जल्दी इसने स्नान किया और पुस्तक पढ़ने बैट गई पुस्तक में सबसे पहले उसने बरत के नयम पढ़े और यह पढ़कर तो उसकी खुसी का ठिकाना ही ना रहा मा बैव लक्षमी का बरत शुकरवार से आरम किया जाता है यह सयोग ही था कि उस दिन शुकरवार ही था उसने स्नानादी से निर्वित होका नाराण जी के सामने ही संकल्प लिया कि वह मा बैव लक्षमी के 21 बरत करेगी उसके बाद वह बाजार गई और खाने पीना और पूजा का सामान लेकर आ गई उसने बच्चों को जगा कर उन्हें नहला धुला कर नाश्टा दिया और फिर मा बैव लक्षमी बरत का था कि पुस्तक में लिखे नियमों के अनुसार बरत किया सारा दिर में जै मा बैभुलक्षमी जै मा बैभुलक्षमी का जाप करती रही शाम के समय उसने विदिवत मा का पूजन किया और प्रातना की हे मा नाराण जी की आगया से मैंने आज आपकी शरन ली है मेरी मनोती पूर्ण करना मा मैं के वल इतना चाहती हूं कि मेरे पती को सदबुद्धी आए वे सभी दुर्गुणों को त्याकर फिर से सदमाग पचलते वे अपना काम करे जै मां बैभुलक्ष्मी जै मां बैभुलक्ष्मी ब्रत कधा कहकर उसने बच्चों को चूर्मा का परसाद दिया अपने आस प्रोस में बाटा फिर पती के इंजार में पलगे विछाकर बैठ गई रात आट वज़े उसका पती आया कमला को यह देकर सुकत आशर हुआ कि आज वह नशे में नहीं था कमला आस तो चमतकार हो गया इश्वर की करपा से कल से ही मेरा ढावा फिर से चालू हो जाएगा आज लाला ने स्वैम बुला कर कहा कि यदि मैं शराव और जुए की लट छोड़ दू तो वह मुझे फिर से आटा डाल आदी उधार दे देगा और कमला मैंने आस से ही कसम खा ले कि मैं जीवन में कभी भी सराव और जुएत की दरव नहीं देखूंगा यह सब तुमारे शुप कर्मों का ही चमतकार है नहीं स्वामी यह सब मा बैवलक्षमी का चमतकार हाँ स्वामी अब हम सब मा बैवलक्षमी की शरण में हैं आज मैंने मां बैवोलक्ष्मी का व्रत रखा है, मां बैवोलक्ष्मी की सभी कमनों कामनाई पूर्ण करती है, एक बार मां जिससे प्रशन हो जाती हैं, उसके जीवन में कभी भी दुख और धरिता की छाया नहीं पड़ती, मगर तुम्हें यह सब बताया किसने, मेरा मन रुमान्चित हो रहा है, कमला मुझे सब कुछ बताओ, आओ स्वामी आओ, आओ, आप भी पहले मां का आशिरवाद ले, कमला उसे मंदिर के समीप ले गई, एक चौकी पस श्रीयंत्र के समक्ष, मां बैवोलक्ष्मी की जोद और जल के पात में रखी कटोरी में, घर का आखरी गहना कमला की नाख के सोने का कील पड़ा था, सोहनलाल जैसे ही माता की जोद के, समक्ष आया, उसकी आँखों से अबिर अशुधारा बहन निकली, और हाँ जोड कर वै बोला, हे मां बहरोलक्ष्मी, मैं लोब में फसकर प धार करो, हे मां, मैं आज से ही संकल करता हूँ कि अपनी पतनी के साथ आपके वरत को करूँगा, फिर दोनों ने मिलकर मां बहरोलक्ष्मी का प्रसाद गहरान किया, दूसरे दिन सोहनलाल ने अपनी दुकान को जाड़ कोच कर साफ किया, और उसके पुराने कारीगार भी व भुलालच त्याकर सब कुछ मां की मरची पर छोड़ दिया, इसी परकार एकिसमा शुकर बार आया, तो दोनों ने अपने सगे संबन्दियों को बुला कर कधा कही, साथ करन्याओं का पूजन कर उन्हें बोजन कराया, और उन्हें बहरोलक्ष्मी वरत कधा की, एक एक कुस मा जिस परकार आपने कमला के मन की मुराद पूरी की, ऐसे ही मेरे सभी और सभी वक्तों की मन की मुरादें पूरी करना, अपनी शरन में आय किरक्षा करना, सबक सुकषमर्धी धन, धने और संतान देना और इस परकार बянवलक्ष्मी की वरत कधा समाब्थ होई